हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि pan card में अपने aadhaar card को कैसे लिंक कर सकते हैं और आपको लिंक कर लेना चाहिए, इन फ्यूचर आपको कभी भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। तो कैसे हम लिंक करेंगे अपने pan card में aadhaar card को, तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं तो अपने मोबाइल फ़ोन में अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और यहाँ आप गूगल पे सर्च करेंगे income tax, income tax India e filings. जैसे आप सर्च करेंगे उसके बाद यहाँ जो पहला वेबसाइट आएगा यहाँ पे देख लीजिए W W dot income tax India e filings dot G O V dot in. तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। E filings home page income tax department government of, तो आपको यहाँ पे जो है क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास जो है एक पॉपअप पेज आएगा, तो आपको यहाँ पे क्लोज कर लेना है। जैसे आप क्लोज करेंगे, ठीक है, क्लोज करने के बाद यहाँ पे देखिए जो है इनकम टैक्स के ऑफिशियल वेबसाइट पे हम आ चुके हैं। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। तो आपको क्या करना है, फिर यहाँ पे देखिए आधार लिंक, तो आपको यहाँ पे आधार लिंक पे क्लिक कर देना है। जैसे आप आधार लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक न्यू पेज ओपन होके आएगा और यहाँ पे देखिए क्या क्या आपको फिल कर लेना है, पहले हम आपको बता देते हैं, उसके बाद सारा कुछ हम फिर फिल कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको देखिए अपना पैन नंबर फिल करेंगे, pan card नंबर, और यहाँ पे अपना aadhaar card नंबर फिल करेंगे और aadhaar card में जो आपका नाम है वो यहाँ पे फिल करेंगे। यहाँ पे फिल करने के बाद यहाँ पे आपको इस पे चेक मार्क कर लेना और यहाँ पे आपको चेक मार्क कर लेना और ये जो आपको कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे जो है फिल कर लेना है। फिल करने के बाद रिक्वेस्ट ओटीपी पे आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैं सारा कुछ फिल कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए सारा कुछ मैंने जो है फिल कर लिया है। तो जैसे आप फिल कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे जो रिक्वेस्ट ओटीपी पे आपको क्लिक कर लेना है। चलिए यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह का इंटरफेस एक पेज ओपन होके आएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है ना, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करना, वही मोबाइल नंबर आप एंटर करेंगे जो आपके aadhaar card में लिंक है। तो यहाँ पे चलिए अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लेंगे, उसके बाद लिंक आधार पे क्लिक कर लेंगे। चलिए यहाँ पे मैं फिल कर लेता हूँ अपना मोबाइल नंबर जो आपके aadhaar card में वो आप यहाँ पे फिल कर लेंगे। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर मैंने एंटर कर दिया है, उसके बाद यहाँ पे लिंक आधार पे आपको क्लिक कर लेना है। चलिए यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। जैसे आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे देखिए तो आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे जो है देखिए कंटिन्यू के बटन पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक। कंटिन्यू देखिए OTP will be send to this mobile number, यानी इस मोबाइल नंबर पे आपका एक ओटीपी आएगा, तो आपको इसलिए यहाँ पे जो कंटिन्यू कर देना है। चलिए यहाँ पे मैं कंटिन्यू कर देता हूँ। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पे जो है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ये ओटीपी यहाँ एंटर कर देंगे, ठीक है, और वैलिडेट पे आपको क्लिक कर लेना है। चलिए यहाँ पे हम ओटीपी अपना यहाँ पे एंटर करके और वैलिडेट पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। मैंने अपना ओटीपी एंटर कर दिया है और यहाँ पे आपको जो है वैलिडेट पे आपको क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ।
तो आपके पास इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, यहाँ पे इसको पढ़ लीजिए एक बार आप, your request has been send to U I D A I for validation of Aadhaar, please check the status later by clicking on link Aadhaar hyperlink in the home page. तो आपको चाहे तो आप इसको जो है इसका स्टेटस भी आप चेक कर सकते हैं। तो अभी जो मैंने pan card में अपने aadhaar card को लिंक किया उसका आप कैसे चेक कर सकते हैं, स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं, तो उसके लिए सेम वैसे ही आपको जो है वेबसाइट ओपन कर लेना है, income tax India e filings dot G O V dot in. जैसे ओपन करेंगे आपके पास यहाँ पॉपअप पेज आएगा, उसको आपको क्लोज कर लेना है। क्लोज करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए क्लिक कर लेना है स्टैंड पैन थ्रू आधार, आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपके पास एक दो ऑप्शन आएगा, एक गेट न्यू पैन और यहाँ पे जो चेक स्टेटस डाउनलोड पैन, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए अपना आधार नंबर एंटर करेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे ये कैप्चा कोड एंटर करेंगे और सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद जो है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो है यहाँ पे देखिए तीन स्टेप में दिया गया है। तो उसके बाद जो है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो है ओटीपी आएगा, उसी तरह एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा, आप उसको एंटर करेंगे और उसके बाद जो है आप फिर से जो है वैलिडेशन वैलिडेट करेंगे। तो वैलिडेट करने के बाद यहाँ पे जो है आप यहाँ पे स्टेटस देख सकते हैं। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.